Hey guys, welcome to our YouTube channel JK exam cracker. So I hope आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। एंड अभी तक जो हमारे लेक्चर्स रहे हैं, जो आपके crash course के चार दिन रहे हैं, वो आपके लिए अच्छे रहे होंगे, आपने कुछ सीखा होगा उसमें। और अकाउंटेंसी का जैसा कि आप सब जानते हो, इस crash course का डे फाइव है। एंड डे फाइव में हम क्या करने वाले हैं, डे फाइव में हमारा चैप्टर है Ledger And Trial Balance. ये एक्चुअल में आपके सिलेबस में दो डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स हैं, Ledger अलग टॉपिक है, Trial Balance अलग टॉपिक है, लेकिन छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, तो मैंने इनको मर्ज कर दिए है। और ये दो टॉपिक मैं आपको आज करवाऊंगा और आपके सारे के सारे डाउट्स जो हैं इस चैप्टर से क्लियर करूंगा, राइट। चलो, सो, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अच्छी लग रही है तो hit the bell icon also so that आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। मैं देख रहा हूँ कि हमारे जो व्यूअर्स हैं, जो मुझे व्यूज़ आ रहे हैं, उसमें से फिफ्टी परसेंट हमारे सब्सक्राइबर्स नहीं हैं। So you all need to subscribe, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। We are beginning with ledger. सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Ledger के साथ। That what is Ledger. देखो, मैंने आपको बताया था कि accounting is the act of identifying. सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करते हैं, फिर आगे उनको पूरा प्रोसेस करते हैं। सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन जो होती है, मैंने आपको कहा था सबसे पहला प्रोसेस क्या होता है, जर्नल एंट्री करना, रिकॉर्डिंग। सबसे पहले क्या बनती है, जर्नल, जो हमने पहले पढ़ ली है, ठीक है। जर्नल जो होती है इसको book of first entry, book of original entry या डे बुक भी कहा जाता है। जब हमारी जर्नल प्रिपेयर हो जाती है उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम बनाते हैं लेजर्स, Ledger बनाते हैं, ठीक है। Ledger क्या है, Ledger एक बुक है, ये कोई अकाउंट नहीं है, ये एक बुक है जिसके अंदर बहुत सारे अकाउंट्स होते हैं। Ledger बन जाने के बाद हम क्या करते हैं, ट्रायल, Trial Balance बनाते हैं, ठीक है। Trial Balance बनाते हैं अपने बिजनेस के अकाउंट्स को चेक करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए कि मेरे जो अकाउंट्स बने हैं वो सही बने हैं कि नहीं बने हैं, राइट। तो चलिए एक बार छोटी सी एग्जांपल देखते हैं। सबसे पहले मैंने Ledger बताया, ये क्या है, ये एक बुक है। ये एक बुक है जिसमें तीन तरह के अकाउंट्स मेंटेन किए जाते हैं। अकाउंट्स कौन से हैं हमारे, पर्सनल अकाउंट, ठीक है, then हमारा रियल अकाउंट एंड then हमारे नॉमिनल अकाउंट। I hope आपको सब कुछ विजिबल होगा बोर्ड पे, कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। तो personal account, real account, nominal account, हम तीनों तरह के अकाउंट्स जो हैं इसमें रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। जो हमारा अकाउंट बनता है वो किस शेप में बनता है, टी शेप में बनता है, ठीक है। जितने भी इसमें अकाउंट्स होते हैं वो किस शेप में होते हैं, टी शेप में होते हैं। आपको याद रखना है, ऑब्जेक्टिव आ सकते हैं कि लेफ्ट साइड कौन सी होती है, लेफ्ट साइड होती है debit side and राइट साइड कौन सी होती है? राइट साइड होती है credit side, right. Left side होती है हमारी डेबिट साइड, राइट होती है क्रेडिट साइड। तो जब भी कोई चीज़, मतलब पर्सनल अकाउंट या रियल अकाउंट में बढ़ रही हो तो हम इसको यहाँ प्लस करेंगे और क्रेडिट को माइनस करेंगे। हालांकि डेबिट और क्रेडिट का मतलब ये नहीं होता कि प्लस हो रहा है या माइनस हो रहा है। अच्छा, किसी बच्चे ने मेरे से पूछा था कि सर डेबिट और क्रेडिट में प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो देखो तीन तरह के अकाउंट हैं, ठीक है। मैंने इसके रूल्स आपको बताए थे, जिस बच्चे ने पूछा था उसके लिए देख लो कि हर एक अकाउंट का एक रूल होता है। सबसे पहले मैंने आपको लास्ट जो हमारा क्या बोलते हैं शायद फर्स्ट या सेकंड लेक्चर में मैंने आपको बताया था पर्सनल अकाउंट की टाइप्स बताई थी, रियल अकाउंट की बताई थी, नॉमिनल अकाउंट की बताई थी, और आपको बताया था कि ये अकाउंट होते कौन कौन से हैं। तो पर्सनल अकाउंट में हमारे जितने भी पर्सनस होते हैं, ठीक है, चाहे वो नेचुरल पर्सन हो, चाहे वो आर्टिफिशियल पर्सन हो, चाहे वो क्रिएटेड पर्सन हो, ठीक है, लीगल पर्सन हो, तो वो इसमें रिकॉर्ड किए जाते हैं। रियल अकाउंट में हमारे सारे के सारे एसेट्स रिकॉर्ड किए जाते हैं और नॉमिनल अकाउंट में हमारे सारे खर्चे या इनकम या लॉस या प्रॉफिट रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। मेरी बातों को हर एक वर्ड को ध्यान से सुनो क्योंकि हर एक वर्ड जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है, क्योंकि हर एक चीज़ मैं आपको कवर करवाने का ट्राई कर रहा हूँ इस छोटे छोटे से टाइम में। आपने बाकी यूट्यूब चैनल पे वीडियोस देखी होंगी, इवन हमारे भी चैनल पे तो हमने वीडियोस बनाई थी तो हमने लेजर्स के एक दो टॉपिक लिए थे और ट्रायल बैलेंस का अलग से टॉपिक लिया था। तो उस पूरे टाइम को एक छोटी सी वीडियो में कंपाइल करना थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है, लेकिन still we are doing very hard work for you, ठीक है। आप अभी अगर मैं बताऊं आपको तो अभी रात के पौने तीन बज रहे हैं जब मैं आपके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ। कल आपको यानी जो भी आज डे रहेगा, आज आप, आपको वीडियो प्रोवाइड करनी है। इससे पहले ये पूरी जो आप देख रहे हो मेरे हाथ में, इससे पहले पूरी पीडीएफ तैयार करनी है आपके लिए, आपके लिए कंटेंट तैयार करना, तो it takes a lot of hard work for us, right. So इस हार्ड वर्क के लिए आप हमको एक चीज़ कर सकते हो, हमें अप्रिशिएट करने के लिए you can hit the like button, you can share our channel, हमारी रीच थोड़ी बढ़ाओ, ठीक है। So this will be your favour for us, right. चले तो अब मैं आपको बताऊंगा पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट और नॉमिनल अकाउंट में डिफरेंस, ठीक है। इन तीनों के गोल्डन रूल, जिनको डेबिट और क्रेडिट का डिफरेंस नहीं पता वो देखो, ठीक है। जब मैं पर्सनल अकाउंट की बात करता हूं तो रूल कहता है debit the receiver and credit the giver, ठीक है। जब पर्सनल अकाउंट की बात करूंगा तो जो रिसीवर होगा, जिसको चीज मिल रही होगी ना, उसको डेबिट करेंगे। एग्जांपल लेता हूं एक छोटी सी, Ram paid money to Shyam. Ram ने मनी पे की किसको? श्याम को। लेक्चर थोड़ा सा लंबी रहेगा, थोड़ा सा लंबा लेक्चर रहेगा, सो हैव पेशेंस। बहुत सारी चीज़ें करवानी है आज आपको, दो टॉपिक्स मैं कंप्लीट करने का ट्राई कर रहा हूँ आपको, तो एक एक चीज़ समझाऊंगा एंड फिर हम एमसीक्यूज पे भी आएंगे, ठीक है। Ram paid money to Shyam. मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि crash course कर रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं इसको आधे आधे घंटे की वीडियो में कंपाइल कर दूंगा। जो वीडियो आधे घंटे की रहेगी वो आधे घंटे की रहेगी और जिसको टाइम लगेगा उसको टाइम भी लगेगा, राइट। चले, Ram paid money to Shyam. अच्छा, राम कौन सा अकाउंट है? पर्सनल अकाउंट है। श्याम कौन सा अकाउंट है? पर्सनल अकाउंट है। तो दोनों मैंने पर्सनल अकाउंट की एग्जांपल ली है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर रिसीवर कौन है? राम मनी पे कर रहा है तो क्रेडिट करना है गिवर को, तो इसकी जनरल एंट्री कैसे होगी? श्याम क्या है? रिसीवर है, तो Shyam account debit to, to मतलब क्रेडिट टू राम, ठीक है। ये इसकी जर्नल एंट्री निकल के आएगी। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये जर्नल एंट्री निकल के आती है, ये होती है जर्नल, ठीक है। आगे मैं बताऊंगा आपको अभी, ठीक है। फिर जब मैं बात करता हूँ रियल अकाउंट की, रियल अकाउंट की जब मैं बात करता हूँ, this is personal account, this is real account. जब मैं रियल अकाउंट की बात करता हूँ तो मेरा रूल कहता है debit what comes in, credit what goes out, ठीक है। जो आ रहा है उसको डेबिट करो, जो जा रहा है उसको क्रेडिट करो। एक और छोटी सी एग्जांपल लेके देखते हैं, इतना तो आपको समझ में आया, ऊपर वाला मिटा रहा हूँ सारा, ये सब आपने देख लिया, ठीक है। I am rubbing this so that I can have some space. चलें, ठीक है। तो दूसरी एंट्री क्या कर रहा हूँ मैं, परचेज्ड, परचेज्ड कार फॉर कैश, ठीक है। उसने कार परचेज की कैश से। अब देखो कार भी हमारा एसेट है, कैश भी हमारा क्या है, एसेट है। कार भी हमारा रियल अकाउंट है, कैश भी हमारा रियल अकाउंट है। क्या लिखा है, डेबिट what comes in. अगर मैं कार को परचेज कर रहा हूं तो आया क्या है, कार आई है, तो कार को क्या करूंगा, डेबिट करूंगा, कार अकाउंट डेबिट, ठीक है। टू गया क्या है, कैश, तो इसकी जनरल एंट्री क्या निकल गई, car account debit to cash, right. Third entry जो आती है हमारे पास, थर्ड अकाउंट है हमारे पास नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है debit all expenses and losses and credit all income and gains. इसमें बच्चे बड़ी दिक्कत करते हैं, इसमें उनको प्रॉब्लम होती है। वो कहते हैं कि सर अगर एक्सपेंस है तो वो तो हमारा खर्चा हुआ, उसको मैं डेबिट क्यों करूंगा, ठीक है। तो देखो ये रूल कहता है कि जितने भी हमारे एक्सपेंसेस हैं उनको क्या करना है, हमको डेबिट करना है, और जितनी भी हमारी इनकम्स हैं उसको हमको क्या करना है, क्रेडिट करना है, right. I hope you are getting my point, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको इस चक्कर में, या इस, अ, टॉपिक को समझने में अभी तक, ठीक है। इसकी भी अगर आप एग्जाम्पल ले लूँ, मैं मिक्स एग्जाम्पल ले लेता हूँ एक, ठीक है। दो एग्जाम्पल लेता हूँ इसकी, एक इनकम की और एक एक्सपेंस की। पहली ले रहा हूँ मैं paid building rent in cash, उसने बिल्डिंग का रेंट पे किया। और दूसरी एंट्री क्या ले रहा हूँ मैं, दूसरी ट्रांजैक्शन क्या ले रहा हूँ मैं, रिसीव्ड कमीशन रुपीज़ 5000, उसको कमीशन मिली, ठीक है। पहली देखो, पहली क्या कर रहा है, रेंट पे कर रहा है। रेंट पे करना आपको इतना तो पता होना चाहिए कि रेंट पे करना क्या होता है। रेंट पे करना होता है एक्सपेंस बिजनेस के लिए। तो as per rule debit all expenses, क्या आएगा इसमें, rent account डेबिट, और कैश क्या है मेरा, रियल अकाउंट है। देखो कॉम्बिनेशन हो गया, ये ये हमारा नॉमिनल अकाउंट और रियल अकाउंट का कॉम्बिनेशन हो गया। तो आ, क्या आएगा यहाँ पे, rent account debit to cash, क्योंकि कैश क्या हो रही है मेरी, जा रही है। कैश क्या कहता है, क्रेडिट व्हाट गोज आउट, ठीक है। सिमिलरली जब मैं इसकी बात कर रहा हूँ रिसीव्ड कमीशन, ठीक है, इन कैश, कैश में मिली है, तो अब देखो कैश मेरा आ रहा है ना, रिसीव कर रहा है वो, ठीक है। जब रिसीव कर रहा है तो कैश का क्या है, कैश है हमारा नॉमिनल रियल अकाउंट, तो cash account debit to cash account debit होगा किससे, कमीशन से। कमीशन मेरी इनकम है तो इसलिए मैंने इसको क्रेडिट कर दिया। आई होप अब आपको ये चीज़ समझ में आ गई हो, इस चीज़ में आपको कोई डाउट नहीं होगा, हर एक कंसेप्ट क्लियर है आपको, ठीक है। इसी तरह की जनरल एंट्रीज आपको देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। चलो ठीक है, यहाँ पे होते हैं आपके पर्टिकुलर्स, यहाँ पे होता है आपका डेबिट और यहाँ पे होता है आपका credit. This is the format for journal, ठीक है। नीचे इसके क्या लिखा जाता है, नरेशंस। कभी पूछ जाए कि स्टेटमेंट जो लिखी जाती है हर एक जर्नल एंट्री के नीचे, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं नरेशंस। क्या बोलते हैं, नरेशंस, ठीक है। तो अब देखो ये एंट्रीज हैं। अब जर्नल के बाद मैंने क्या कहा, ट्रायल बैलेंस बनता है। जर्नल के बाद बनता है ट्रायल बैलेंस। कैसे बनता है देखें ज़रा, ठीक है। देखो जर्नल के अंदर जितने भी आपको यूनिक अकाउंट्स मिल रहे हैं, यूनिक मतलब डिफरेंट अकाउंट्स मिल रहे हैं, ठीक है, वो सब हम अलग करते हैं, ठीक है। जैसे सबसे पहले बताऊं तो यहाँ पे मुझे सबसे पहला अकाउंट दिख रहा है कैश अकाउंट नंबर वन, दूसरा अकाउंट दिख रहा है capital account number two, third account दिख रहा है furniture account number three, cash account दोबारा दिख रहा है लेकिन हमको एक अकाउंट को एक ही बार लेना है, ठीक है। तो कैश अकाउंट ऑलरेडी है तो इसकी एंट्री एक ही अकाउंट में होगी, राइट। फिर आएगा मेरा बैंक अकाउंट नंबर फोर, ठीक है। फिर मेरा फिर से कैश अकाउंट आ रहा है तो इसको नहीं लूँगा, एक बार हो गया। Purchase account number five, Ram account number six, फिर कैश अकाउंट आ गया, सेल्स अकाउंट आ गया नंबर सेवन, फिर रेंट अकाउंट आ जाएगा मेरा नंबर एट, ठीक है। तो मेरे पास आठ डिफरेंट अकाउंट है। अब इसके बाद मुझे क्या करना होता है, इसके बाद मुझे Ledger अकाउंट बनाने होते हैं, ठीक है। इसके बाद मुझे Ledger अकाउंट बनाने होते हैं। मुझे ये जो बैलेंस दिख रहा है मुझे यहाँ पे, ये जो जर्नल एंट्रीज हैं इसको यहाँ पे ट्रांसफर करना होता है। जैसे पहले मैं क्या बनाऊंगा, कैश अकाउंट बनाऊंगा, उसके बाद मैं क्या बनाता हूँ, उसके बाद बनाता हूँ कैपिटल अकाउंट बनाता हूँ, ठीक है। इस कैपिटल अकाउंट बनाया, उसके बाद मैं थर्ड क्या बनाऊंगा, बैंक अकाउंट बनाऊंगा। I hope you are getting my point. तो Ledger के अंदर, Ledger के अंदर ये सारे अकाउंट्स बनते हैं। ये जितने भी अकाउंट्स यहाँ पे डिफरेंट यूनिक, ये आठ आठ अकाउंट बताए मैंने आपको, यूनिक अकाउंट बताए, ये सारे के सारे अकाउंट्स जो हैं ये कहाँ पे ट्रांसफ़र होंगे, यहाँ पे Ledger में। और Ledger से सॉरी जर्नल से Ledger में डालने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं, जर्नल से Ledger में हम जब अकाउंट्स मेंटेन करते हैं उसको बोलते हैं पोस्टिंग, उसको बोलते हैं posting. This is very important, आपको एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है, right. This is called posting, ठीक है। So this was about ledger, ठीक है। और कोई इंपॉर्टेंट चीज़ अगर Ledger के बारे में, वो हम अब एमसीक्यू के थ्रू देखते हैं, ठीक है, उसको हम एमसीक्यू के थ्रू देखेंगे।
Guys if you are liking the video hit the like button. जो टारगेट मैं आपको दे रहा हूँ लाइक्स का, you are not making me reach that. 450 पहुंचा देते हो, 500 जाता ही नहीं है। इतनी क्या कमी रह रही है मेरे एफर्ट्स में। और गाइस टेस्ट सीरीज़ परचेज करो अगर आपने नहीं किया तो, बिकॉज टेस्ट सीरीज़ आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। जो आप यहाँ पे पढ़ रहे हो उसको टेस्ट भी तो करोगे ना आप, उसको टेस्ट करने का तरीका क्या है, आप टेस्ट दोगे, ठीक है, एंड टेस्ट जब दोगे तो उसमें ही आपकी चीज़ें क्लैरिफाई होंगी, ठीक है। सो, गो फॉर टेस्ट। नीचे आपको अगर टेस्ट लेने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, सबसे पहले तो आपको इतने समझदार मैं मानता हूँ आप हो कि आप ऐप डाउनलोड करोगे jk exam cracker की, ठीक है, वहाँ पे जाके आप टेस्ट सीरीज़ खुद ब खुद परचेज कर सकते हो। लेकिन still if you are having any problems, आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Contact number दिख रहा है, ठीक है, आप उस पर कॉन्टैक्ट करके हमसे क्वेरीज कर सकते हो, ठीक है, any query regarding test series और एनी कोई भी चीज़, अगर आप कोई भी चीज़ डाउट भी आ रहे हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं हम, आगे बात करते हैं हम ट्रायल बैलेंस की। लेजर आपको बनाना सिखा दिया, ठीक है। लेजर कैसे बनेगी, यहाँ के अकाउंट्स जो हैं वो वहाँ पे मैं पोस्ट करूँगा। देखो ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है, कोई इलेवंथ और ट्वेल्थ के पेपर नहीं देने जा रहे हैं आप, जो आपको अकाउंट्स बनाना सिखाऊंगा मैं, बस आपको प्रोसेस सिखाना था, जितने मुझे बताना था प्रैक्टिकली, क्योंकि आप प्रैक्टिकली आप देखोगे ना आपको ज़्यादा ध्यान से रहेगा, तो ही मैंने यहाँ पे लेजर अकाउंट बनाया, अदरवाइज बनाने की ज़रूरत कोई नहीं थी, ठीक है। चलो अब मैं ट्रायल बैलेंस की बात करूँ, ट्रायल बैलेंस क्या होता है, देखो जितनी भी मेरी लेजर्स बनी, ठीक है, मान लो ये कैश है, ठीक है, ये बैंक है, ठीक है, ये मेरे पास फर्नीचर है, फिर मेरे पास सेल्स है, जितनी भी लेजर्स आएंगी इनका कोई ना कोई एंड में बैलेंस तो रहेगा ना, इनका बैलेंस तो निकल के आएगा कि नहीं निकल के आएगा, इनका बैलेंस निकल के आएगा। ये बैलेंस जो है इसको मैं कहाँ ट्रांसफ़र करता हूँ, ट्रायल बैलेंस में। ट्रायल बैलेंस का फॉर्मेट देखो, <coughs> सीरियल नंबर, पर्टिकुलर, डेबिट, क्रेडिट, ठीक है, ये रहता है फॉर्मेट। आई होप विजिबल होगा सब कुछ बोर्ड पे, ये फॉर्मेट रहता है। अब देखो जैसे यहाँ पे कैश आएगा, मैं यहाँ पर्टिकुलर में लिखूंगा कैश, कैश का बैलेंस हमेशा डेबिट आता है, तो जो भी मेरा बैलेंस आएगा मैं यहाँ पे डाल दूंगा, ठीक है। फिर बैंक की बात करूंगा, बैंक का भी मुझे पता है अगर पॉजिटिव होगा तो पॉजिटिव वाली साइड डालूंगा, डेबिट वाली साइड डालूंगा, क्रेडिट होगा तो क्रेडिट वाली साइड डालूंगा, तो ये भी मेरा मैक्सिमम पॉजिटिव रहता है। अगर मैं सेल्स की बात करूँ तो सेल्स का बैलेंस मेरा क्रेडिट बैलेंस आता है। सेल्स क्या होती है, हमेशा क्रेडिट होती है, ठीक है। सेल्स क्या है, मेरी इनकम है, तो वो क्रेडिट रहेगी, तो क्रेडिट करके वो क्रेडिट वाली साइड आ जाएगा, ठीक है। ये बैलेंस यहाँ पे शो हुआ होगा कि वो डेबिट बैलेंस है या क्रेडिट बैलेंस है, बस आपको यहाँ से उठा के यहाँ पे हिट करना है, ठीक है। फिर अगर मैं बात करता हूँ, अ, हमारे कैपिटल की, तो कैपिटल आपको पता है हमेशा क्या होता है, क्रेडिट होता है, तो यहाँ करोगे, फिर आप डेबिट का टोटल प्लस करोगे, फिर आप क्रेडिट का टोटल प्लस करोगे, ठीक है। आप डेबिट के टोटल को प्लस करोगे, आप क्रेडिट के टोटल को प्लस करोगे, अगर तो इक्वल आ गया that means आपके अकाउंट्स जो हैं वो क्लैरिकली उसमें कोई भी मिस्टेक नहीं है, उसमें क्लैरिकल मिस्टेक कोई भी नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सही बने हैं, मैं नहीं बोल रहा, सिर्फ आपकी अर्थमेटिक एक्यूरेसी सही है। ट्रायल बैलेंस का काम क्या है, अब लिखो, लिखो क्या, देखते रहो। ट्रायल बैलेंस का काम क्या है, to check the, to check the arithmetic accuracy, total debit is equal to total credit. ये हमेशा होना चाहिए, हमेशा टोटल डेबिट टोटल क्रेडिट के इक्वल होने चाहिए। नेक्स्ट अगर बात बताऊं, ये कोई अकाउंट नहीं होता, trial balance is not an account. जैसे Ledger जो है वो बुक है, ट्रायल बैलेंस कोई अकाउंट नहीं है। This is a, it is a, पता ना हम ट्रायल बैलेंस के फीचर्स लिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। This is statement prepared at the end of every month, Her month के एंड में ये प्रिपेयर की जाती है, ठीक है। अब कुछ चीज़ें जो कॉमन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपको, कॉमन क्वेश्चंस या बैलेंसेस पूछे जाते हैं आपको कि इसका बैलेंस क्या रहता है, इसका क्या रहता है। तो देखो जितने भी एसेट्स होते हैं वो कहाँ जाते हैं, डेबिट साइड जाते हैं। जितने भी एसेट्स होते हैं वो कहाँ जाते हैं, डेबिट साइड जाते हैं। जितनी भी लाइबिलिटीज होती हैं वो कहाँ जाती हैं, क्रेडिट साइड जाती हैं, ठीक है, वो जाती हैं क्रेडिट साइड जाती हैं, ठीक है। ऐसे ही जितने एक्सपेंसेस होते हैं वो जाते हैं डेबिट साइड जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जितने भी लॉसेज होते हैं वो भी कहाँ जाते हैं, डेबिट साइड जाते हैं, ठीक है। सिंपल रूल है, डेबिट द रिसीवर, एसेट है, एसेट मेरा हम क्या रहता है, डेबिट साइड आता है, लाइबिलिटीज मेरी क्रेडिट होती है। फिफ्थ की बात बताऊँ, फिफ्थ रेवेन्यू, रेवेन्यू भी मेरी इनकम होती है तो ये कहाँ जाएगी, क्रेडिट साइड जाएगी, ठीक है। रेवेन्यू मेरी इनकम है वो क्रेडिट जाएगी। फिर उसके बाद जो और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछी जाती हैं, रिटर्न इनवर्ड और रिटर्न आउटवर्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका बैलेंस क्या होता है, देखो रिटर्न इनवर्ड मतलब मेरे पास सामान वापस आ रहा है, तो रिटर्न इनवर्ड का बैलेंस क्या होगा, रिटर्न इनवर्ड क्या होगा, डेबिट बैलेंस शो करेगा। रिटर्न इनवर्ड क्या शो करता है, डेबिट बैलेंस शो करता है, ठीक है, ठीक है। रिटर्न इनवर्ड का एक और मतलब क्या है, सेल्स रिटर्न। आप ऐसे भी याद कर सकते हो, रिटर्न इनवर्ड का मतलब क्या है, सेल्स रिटर्न। तो सेल्स अगर रिटर्न हो रही है, अच्छा सेल्स का बैलेंस क्या होता है, क्रेडिट होता है। तो सेल्स जब वापस आएगी तो उसका बैलेंस क्या होगा, डेबिट होगा। इसलिए रिटर्न इनवर्ड क्या होती है, डेबिट होती है। On the other hand purchase return क्या होती है, रिटर्न आउटवर्ड या परचेज रिटर्न, ये क्या होती है मेरी क्रेडिट होती है। ये क्या होती है, मेरी क्रेडिट होती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी ट्रायल बैलेंस और हमारा क्या बोलते हैं, क्या पढ़ा हमने आज, trial balance and what was our topic, ledger के बारे में, ठीक है। ट्रायल बैलेंस और Ledger के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, I hope आपको समझ में ही होगी। इतना बेसिक एनफ है exam पॉइंट ऑफ व्यू से, बाकी चीज़ें जो हैं अभी हम एमसीक्यू के थ्रू कवर करेंगे, ठीक है। देखो इस वीडियो थोड़ी सी लंबी बन रही है, I am sorry for that, but you have to invest this time. Accounts 30 marks की सेक्शन है, इस पे टाइम इन्वेस्ट नहीं करोगे तो किस पे करोगे, ठीक है। तो अगर आपको सारी चीज़ें सीखनी है, सिर्फ टाइम पास ही नहीं करना है, तो ये सब तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। First question on the screen, if debit side of bank account is greater than the credit side it represent. अच्छा, डेबिट साइड अगर बैंक अकाउंट की बड़ी है, इस मत, इसका मतलब क्या है, डेबिट साइड अगर बड़ी आ रही है तो बैलेंस क्या होगा, डेबिट होगा, ठीक है, डेबिट होगा। और अगर बैलेंस डेबिट हो उसका मतलब क्या है, कैश एट बैंक, कि मेरे बैंक में कितना पैसा पड़ा है। और हाँ देखो, debit balance as per cash book है, एज पर पासबुक नहीं है, ठीक है। Debit balance as per cash book है, not as per passbook, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन पे मूव करते हैं, जल्दी जल्दी क्वेश्चन हो जाएंगे अब हम, ठीक है। Payment to creditor will, creditor जो पेमेंट करता, अच्छा the payment to the creditor will, अगर मैं पेमेंट कर रहा हूँ क्रेडिटर को, क्रेडिटर को पेमेंट कर रहा हूँ तो देखो अगर मैं पेमेंट करता हूँ ना तो उसकी, उसकी एंट्री क्या बनेगी, देखो पेमेंट यहाँ देखता हूँ मैं, यहाँ करता हूँ, वहाँ शायद दिखा ना आपको, पेमेंट टू क्रेडिटर, ठीक है। क्रेडिटर क्या है, पर्सनल अकाउंट, ठीक है। और पेमेंट जब मैं करूंगा तो ऑब्वियसली कैश में ही करूंगा ना, कैश में। और कैश कौन सा अकाउंट है, रियल अकाउंट है। देखो कैसे एंट्री होती है, ठीक है। पेमेंट कर रहा हूं किसको, क्रेडिटर को, तो क्रेडिटर जो होगा वो बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, वो रिसीवर होगा, पर्सनल अकाउंट है और रिसीवर है, ठीक है। तो डेबिट करता हूँ रिसीवर को, इसका मतलब क्या है, क्रेडिटर अकाउंट डेबिट, ठीक है, क्रेडिटर अकाउंट क्या हो गया, डेबिट हो गया, टू कैश, कैश मेरी कम हो गई तो कैश, ठीक है। अब ज़रा ऑप्शन देखते हैं, इंक्रीज एंड डिक्रीज। अच्छा यहाँ पे देखो हमारी क्रेडिटर क्या होती है, लाइबिलिटी होती है, तो लाइबिलिटी क्या हो गई मेरी, डिक्रीज हो गई। लाइबिलिटी अगर डेबिट हो रही है, ठीक है, लाइबिलिटी अगर डेबिट हो रही है मतलब डिक्रीज हो रही है, और एसेट मेरा क्या हो रहा है वो भी डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, मेरी लाइबिलिटी भी डिक्रीज हो रही है, मेरा एसेट भी डिक्रीज हो रहा है, तो option number decrease an asset and decrease an liability, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे, option number C will be your right answer, right. चलिए option number C will be your right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे मूव करते हैं। The T account is used to summarise which of the following. T account जो, टी मैंने आपको बताया, T is the ledger accounts, ठीक है, क्या हेल्प करते हैं, किसको समराइज करने में हेल्प करते हैं, increase and decrease to a single account in the accounting system. यह हमको बताता है कि इंक्रीज या डिक्रीज कितना हो रहा है एक अकाउंट में, हाँ जी भाई ये तो बताता ही है हमको। Debit and credit to a single account in the accounting system, एक अकाउंट का डेबिट और क्रेडिट बताता है हमको कि कितना डेबिट हो रहा है कितना क्रेडिट हो रहा है, हाँ जी ये भी बताता है। Change in specific account balance over the period of time, एक अकाउंट में कितना बैलेंस चेंज हो रहा है over the period of time वो बताता है, हाँ जी वो भी बताता है। फोर्थ आपका all of the above describe how T accounts are used by the accountant. ये ऊपर जो तीन ऑप्शन बताए हैं ना, ये बता रहे हैं कि किस तरह से टी अकाउंट जो होते हैं वो अकाउंटेंट यूज़ करता है। तो बिल्कुल ऊपर वाला ऑप्शन जो है हमारा, जो, जो ऊपर के तीन ऑप्शन है वो हमको यही बता रहे हैं कि एक अकाउंटेंट जो होता है वो किस तरह से यूज़ करता है अकाउंट्स को। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, D will be your right answer, all of the above. Guys if you are having any problems you can definitely mention it in comment box. देखो अ, मैंने कल की वीडियो के रिप्लाईज अभी शायद पूरी तरह नहीं किए, कुछ बच्चे के डाउट्स आ रहे थे, सो मैंने अभी उनको अच्छे से रीड नहीं किया एक्चुअली। सो जैसे ही मैं रीड करूँगा मैं वीडियो में ही उसको एक्सप्लेन करने का ट्राई करूँगा, ठीक है। डोंट वरी, सारे डाउट्स क्लियर किए जाएंगे, ठीक है। चलिए then question number fourth, credit means. अच्छा अब बताओ क्रेडिट का मतलब क्या है? क्रेडिट मतलब है decrease in liability, increase in expense, increase in asset या entries on the right hand side. बताओ ज़रा एक बार वीडियो को पॉज करो और इस कमेंट का, अ, इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में मेंशन करो।
तो देखो क्रेडिट मैंने आपको बताया, पहला ऑप्शन क्या है आपका, entries on the right hand side. तो जब भी मैं टी शेप्ड अकाउंट बनाता हूँ तो क्रेडिट साइड ये होती है और डेबिट साइड ये होती है, ठीक है। तो ये है आपकी राइट साइड, ये है आपकी लेफ्ट साइड। तो लेफ्ट राइट साइड क्या इंडिकेट कर रही है, क्रेडिट को, ठीक है। इसलिए आपका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। This will be your right answer, ठीक है, क्योंकि ये किसको डिनोट कर रही है आपकी entries on the right hand side. Credit क्या डिनोट कर रही है आपकी एंट्रीज जो राइट हैंड साइड पे हो रही है, राइट। चलिए, Ledger is the principal book in which, ledger क्या है, एक प्रिंसिपल बुक है जिसमें only real account are kept, क्या उसमें सिर्फ रियल अकाउंट मेंटेन किए जाते हैं, only personal account are kept, सिर्फ पर्सनल अकाउंट केप्ट किए जाते हैं, ओनली नॉमिनल आर केप्ट, या ऑल अकाउंट्स आर केप्ट। तो मैंने आपको बताया कि तीनों तरह के अकाउंट्स जो होते हैं वो रखे जाते हैं लेजर में। तो आंसर क्या आएगा, ऑल अकाउंट्स आर केप्ट, ठीक है। चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं। Sixth question is the left hand side of account is referred as. Account की लेफ्ट हैंड साइड यानी ये वाली साइड क्या बोलते हैं इसको, तो पता है इसको क्या बोलते हैं, डीआर यानी डेबिट, इसको बोलते हैं डेबिट, ठीक है। ऑप्शन देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए आपको, ठीक है। छः क्वेश्चन हो गए। एक्सेस ऑफ डेबिट और ओवर क्रेडिट इज कॉल्ड, अगर डेबिट बैलेंस जो है वो क्रेडिट से बड़ा है तो इसको क्या बोलेंगे हम, इसको हम बोलेंगे debit balance. Debit side credit से बड़ी आ रही है तो उसको डेबिट बोलेंगे। सिमिलरली अगर क्रेडिट साइड डेबिट से बड़ी आ रही है तो उसको हम क्रेडिट बैलेंस बोलते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या आएगा, इसका आंसर आएगा डेबिट, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन पे आते हैं। Eighth question is the process of transferring the debit and credit items from journal to their respective accounts is termed as. अभी बताया मैंने आपको, जो प्रोसेस होता है जर्नल से लेजर में डालने का उसको बोलते हैं पोस्टिंग, उसको बोलते हैं posting. Ninth, which item will appear on the credit side of ledger. इनमें से लेजर के क्रेडिट साइड पे कौन सी आइटम आएगी, तो देखो कैश रिसीव्ड, कैश रिसीव हो रहा है तो उसको मैं डेबिट करूंगा क्योंकि डेबिट what comes in, ठीक है। परचेजेस, परचेजेस क्या है, एसेट है, तो डेबिट what comes in, ठीक है। Cash discount, sorry discount received, अच्छा डिस्काउंट मुझे मिल रहा है, बिजनेस के लिए क्या है, ये इनकम है, और इनकम को मैं क्या करता हूँ, क्रेडिट करता हूँ, इसलिए क्या ये क्रेडिट साइड आएगी, तो आंसर क्या आएगा आपका, डिस्काउंट रिसीव्ड, ठीक है। आंसर आएगा आपका discount received. These are your answers of first nine questions. Don't worry, we have a lot of questions to do, ठीक है। एमसीक्यू करने में टाइम नहीं लगता, अगर मैंने आपको पहले बेसिक अच्छे से क्लियर करवा दिया तो एमसीक्यूज करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ठीक है। पच्चीस एमसीक्यू हम हार्डली दस मिनट में कर सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखें, Ledger is the book of, ledger जो है it is the book of, tenth question, कौन सी बुक है? ओरिजिनल एंट्री? जी नहीं, ओरिजिनल एंट्री कौन सी बुक होती है? जर्नल होती है। फाइनल एंट्री, हाँ जी, इसको हम फाइनल एंट्री बोलते हैं, लेकिन ऑप्शन मार्क नहीं करना है क्योंकि नीचे बी और सी वाला ऑप्शन भी है एक, देख पा रहे हो आप, ठीक है। आ, अच्छा, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, करेक्शन करनी पड़ेगी यहाँ पे। आ, यहाँ पे आपको कैश ट्रांजेक्शन लिखा है, इधर ऑप्शन करके बी एंड सी कर देना आप, ठीक है, इधर बी एंड सी कर दोगे, ठीक है। सेकेंडरी एंट्री, ठीक है, सेकेंडरी एंट्री भी होती है, ठीक है, तो बी एंड सी आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, और मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ बोथ बी एंड सी। यहाँ पे कुछ करेक्शन करनी है आपको, मैं पीडीएफ में करेक्शन कर नहीं पाया, ठीक है, सो मेक ए करेक्शन, ठीक है। Which account has usually debit balance, इनमें से किसका डेबिट बैलेंस है? तो आपके लिए होमवर्क, कमेंट, अभी वीडियो पॉज करो और पहले कमेंट करो फिर आगे बढ़ना, ठीक है। अभी वीडियो पॉज करो, देखो अपनी परफॉर्मेंस को साथ साथ चेक करते रहोगे ना तो सही रहेगा। सिर्फ आप कमेंट नहीं कर रहे, आपके साथ और भी लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। सो देखो, आंसर मैच करो, कुछ कन्फ्लिक्ट आ रहा है डिस्कशन करो, ठीक है। डिस्कशन करने के लिए होती है कमेंट बॉक्स, और क्या करते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। A trial balance which shows equal totals for both the debit and credit columns. एक ट्रायल बैलेंस जो कि हमको डेबिट साइड, एक ट्रायल बैलेंस है, इसका डेबिट साइड और क्रेडिट साइड का टोटल जो है बिल्कुल इक्वल शो कर रहा है, ठीक है, टोटल इक्वल शो कर रहा है, ठीक है। आगे लिखा है shows that there must be more than one error with the book keeping system. इसका मतलब क्या है कि इसमें कोई एरर होगा? नहीं भाई, हम नहीं बता, अगर इक्वल आ रहा है तो हम ये नहीं बता सकते कि एरर है या नहीं, ठीक है। Shows that book keeping system is free of error, क्या हम इसको बता देंगे कि बुक कीपिंग जो हमारी फ्री ऑफ एरर है? नहीं, हम, हम ट्रायल बैलेंस से सिर्फ क्या चेक करते हैं? अर्थमेटिक एक्यूरेसी। हम ट्रायल बैलेंस सिर्फ अर्थमेटिक एक्यूरेसी चेक करते हैं, यानी हम यहाँ से सिर्फ क्लरिकल एरर, एरर चेक कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। हम यहाँ पे सिर्फ क्लरिकल एरर चेक कर सकते हैं। क्लरिकल एरर चेक किया होगा, कोई एंट्री मैंने मिस कर दी, कोई एक आइटम मिस कर दी, ठीक है, दोनों मिस नहीं कर दी, कोई एक डेबिट मिस कर दिया, कोई एक क्रेडिट मिस कर दिया, ठीक है, मैंने एक जगह 59 लिख दिया, एक जगह 95 लिख दिया, ठीक है, इस तरह के एरर मैं चेक कर सकता हूँ, ठीक है। थर्ड है shows that arithmetic accuracy is correct, show करता है कि अर्थमेटिक एक्यूरेसी करेक्ट है, हाँ भाई ये तो शो करता ही है। आगे बढ़ते हैं, but errors may still be present in the book, book keeping system, लेकिन उसमें अभी भी एरर्स हो सकते हैं, तो बिल्कुल सही ऑप्शन है, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो होगा that will be your right answer, ठीक है, option number C will be your right answer. अब इसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ले लें।
Trial balance जो है हमारा वो हमारी अर्थमेटिक एक्यूरेसी को चेक करता है, यानी वो हमको बताता है कि हमारे अकाउंट में क्लरिकल एरर होता है या नहीं होता है। कौन से एरर्स जो हैं वो ट्रायल बैलेंस डिटेक्ट नहीं कर सकता। सबसे पहले मुझे पता होना चाहिए टाइप्स ऑफ एरर्स। ठीक है, टाइप्स ऑफ एरर्स की बात करूं तो हमारे पास मेनली पांच तरह के या छः तरह के एरर्स होते हैं। पहला जो मैंने आपको बताया क्लरिकल एरर, ठीक है। दूसरे की बात अगर करूं तो दूसरा is error of omission, third is error of, ठीक है, कौन बताएगा आपको एक ही वीडियो में इतना सारा कुछ, ठीक है, जल्दी जल्दी करेंगे, छोटे टाइम में ज़्यादा पढ़ेंगे, ठीक है। फिर हमारे पास एरर ऑफ डुप्लीकेशन, फिफ्थ की बात करूं तो fifth is error of principle and sixth is six is compensating errors. ठीक है, ये छह तरह के एरर्स होते हैं। तो ट्रायल बैलेंस जो होता है वो हमको बता देता है, बता देता है कि क्लरिकल एरर्स कौन से होते हैं। क्लरिकल एरर मैंने आपको बता दिया, अगर आपके अकाउंट में क्लरिकल एरर होंगे तो ट्रायल बैलेंस उसको शो कर देगा, अगर नहीं होंगे तो शो नहीं करेगा। ठीक है, चलो एरर ऑफ ओमिशन क्या हो गया कि मैंने कोई चीज़ छोड़ दी। ठीक है, अच्छा बताओ, मैंने अगर एक स्टेटमेंट छोड़ दी, ना मैंने उसका डेबिट का इम्पैक्ट डाला ना मैंने उसका क्रेडिट का इम्पैक्ट डाला, तो क्या ट्रायल बैलेंस को फ़र्क फ़र्क डालेगा? ठीक है, क्या वो ट्रायल बैलेंस में कोई फ़र्क डालेगा? नहीं डालेगा ना। सो, इसीलिए एरर ऑफ ओमिशन जो है it can not be caught in trial balance. तो ट्रायल बैलेंस जो है वो एरर ऑफ ओमिशन नहीं चेक कर सकता। एरर ऑफ कमीशन क्या होता है? एरर ऑफ कमीशन हो गया, मैंने <coughs> डेबिट करना था राम को, मैंने डेबिट करना था राम को, लेकिन राम की जगह मैंने शाम को कर दिया, राम की जगह मैंने शाम को डेबिट कर दिया। अब ओवरऑल इंपैक्ट देखूं तो मेरा बैलेंसेस पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन गलती तो है ना, मैंने राम को डेबिट करना था, कर दिया शाम को। ओवरऑल देखूं मैंने किया तो डेबिट ही है, चाहे किस किसी को भी किया हो, मेरे अकाउंट से पैसे कट गए, मैंने उनको क्रेडिट कर दिया, लेकिन राम की जगह शाम को कर दिया। ठीक है, लेकिन इसका बैलेंस के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। ठीक है, इसका डेबिट और क्रेडिट के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। जो डेबिट मुझे यहाँ पे लिखना था वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। ठीक है, तो डेबिट बैलेंस जो है देखो ना, हज़ार रुपये थे, इसका हज़ार रुपये बैलेंस था, इसका दो हज़ार रुपये बैलेंस था। ठीक है, इसका हज़ार रुपये बैलेंस था, इसका दो हज़ार था। मैंने पेमेंट की पाँच सौ रुपये, करनी इसको थी लेकिन कर इसको दी। ठीक है, अगर मैंने इसको करता तो ये पाँच सौ करके ये कितना बनता, पच्चीस सौ बनता। ठीक है, और इन दोनों का सम कितना बनता, पैंतीस सौ बनता।
इन दोनों का सम कितना बनता? पैंतीस सौ बनता। लेकिन मैंने ये पाँच सौ इसको ना करके इसको कर दी, ठीक है, गलती होगी, पंद्रह सौ हो गया, लेकिन अगर मैं इनका सम करूंगा डेबिट और क्रेडिट का तो ये तब भी पैंतीस सौ आएगा, ये तब भी पैंतीस सौ आएगा। दैट मीन्स कोई भी डिफरेंस नहीं लाई किया इसमें, ठीक है, कोई भी डिफरेंस नहीं आया, इसलिए हम कमीशन के एरर जो होते हैं वो भी इसमें डिटेक्ट नहीं कर सकते। एरर ऑफ डुप्लीकेशन, मैंने दो बार एक चीज़ लिख दी है, ठीक है, मैंने इसको दो बार डेबिट कर दिया, दो बार क्रेडिट कर दिया, मैंने एक ही एंट्री को दो बार रिकॉर्ड कर दिया, ठीक है, बैलेंस पे कोई फ़र्क पड़ा? डेबिट जितना करना था क्रेडिट भी उतना ही किया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, तो इसलिए ये भी इसको रिकॉर्ड नहीं कर सकता। एरर ऑफ प्रिंसिपल क्या होता है, मैंने गलत अकाउंट को क्या कर दिया, मैंने गलत अकाउंट को डेबिट कर दिया या गलत अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। तो similarly this can not be caught. Compensating error क्या होते हैं, ठीक है, next is compensative error. Compensating error, compensating error भी एक मान लो आप, अ, कमीशन टाइप का ही हो गया, ठीक है, आप इसको कमीशन नहीं मान लो, इन दोनों को सेम मान लो, ठीक है, सो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इसमें भी यही हो गया कि मैंने करना किसी को था, कर दा-, कर दिया किसी को, ठीक है, on the, on the behalf of one, या आप मान लो इसको। अच्छा, कंपनसेटिंग एरर की एग्जांपल देखो, इसमें दो गलतियां होंगी जो आपस में एक दूसरे को कंपनसेट कर देंगी। मैंने राम को डेबिट कर दिया फजूल में, मुझे करना नहीं था, ठीक है, मैंने राम को डेबिट कर दिया, मुझे करना नहीं था, और उतने ही अमाउंट से मैंने कहीं पे गलती से ही शाम को भी क्रेडिट कर दिया। अब ये डेबिट और क्रेडिट जो है आपस में काट देंगे एक दूसरे को, ये आपस में एक दूसरे को कंपनसेट कर देंगे, ठीक है, लेकिन ये एरर भी जो है मैं डिटेक्ट नहीं कर पाऊंगा। सिंपल सी बात है कि ट्रायल बैलेंस जो है इनमें से ना एरर ऑफ ओमिशन को पकड़ पाता, ना एरर ऑफ कमीशन को पकड़ पाता, ना डुप्लीकेशन को पकड़ पाता, ना एरर ऑफ प्रिंसिपल को पकड़ पाता, ना कंपनसेटिव एरर को पकड़ पाता। सिर्फ किसको पकड़ पाता है, क्लरिकल एरर्स को, ठीक है। तो इतना सा कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मूव करते हैं। गाइस वीडियो को शेयर करो, अच्छी लग रही है तो, और लोगों तक पहुंचाओ इस वीडियो को, ठीक है। So this was option number C. Next पे आते हैं थर्टींथ पे। थर्टींथ पे आते हैं, which of the following accounts normally has a credit balance. इसमें से कौन सा अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस है, ठीक है। Wages outstanding, motor vehicle, prepaid rent, return inward. Return inward आ रहा है, दैट मीन्स वो डेबिट होगा। मैंने आपको बताया सेल्स जो रिटर्न इनवर्ड क्या होता है, रिटर्न इनवर्ड होता है हमारा क्या, सेल्स रिटर्न। सेल्स मेरी क्रेडिट होती है तो सेल्स रिटर्न होगा तो डेबिट हो जाएगा, ठीक है। प्रीपेड रेंट मेरा एसेट है तो डेबिट होगा। मोटर व्हीकल्स मेरे एसेट है, डेबिट हो जाएगा। तो बचा कौन सा, वेजेस आउटस्टैंडिंग। आउटस्टैंडिंग वेजेस है, मेरी लाइबिलिटी है, तो इसलिए उसका बैलेंस क्या आएगा, क्रेडिट आएगा।
ठीक है, चलो आउटस्टैंडिंग वेजेस हैं। उसके बाद the equality of debit and credit is tested periodically by preparing debit और क्रेडिट की अ, कैसे चेक करते हैं, तो ट्रायल बैलेंस बना के, इस ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, डेबिट और क्रेडिट की एक्यूरेसी चेक करने के लिए हम ट्रायल बैलेंस बनाते हैं। जो तो following is best described trial balance. Trial balance को इनमें से बेस्ट कौन डिस्क्राइब करता है? Shows all the entries in the book, सारी की सारी एंट्रीज शो करता है? नहीं भाई। It is a list of total, it is a list of total balances of book. Book के बैलेंसेस का हमें क्या बोलते हैं, ये टोटल बता रहा है। तो हाँ जी भाई, हमको बुक के बैलेंसेस बताता है ये, जितने भी बुक्स हमने अकाउंट्स बनाए हैं उसका बैलेंस जो होता है हम ट्रायल बैलेंस में देख सकते हैं। ठीक है, इसका बैलेंस हम ट्रायल बैलेंस में देख सकते हैं और आगे भी ऑप्शन देखते हैं। शोज द फाइनेंशियल पोजीशन नहीं, it is a special account, account तो नहीं है भाई, स्टेटमेंट है, तो आपका ऑप्शन बी ही सही आंसर होगा। ठीक है, आपका ऑप्शन बी ही सही आंसर होगा। ठीक है, सेवनटीन्थ पे मूव करते हैं। Seventeenth is preparation of trial balance helps in the detection of. अभी इतना बड़ा राम कथा सुनाई मैंने आपको इस पे, इतना कुछ सुनाया अभी आपको इस पे, तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करोगे जल्दी से, सबके लिए मैंडेटरी है इसके लिए कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, इसका आंसर आपको कमेंट करना है। ठीक है, चलो नेक्स्ट एटीन्थ, एटीन्थ सॉरी अभी सिक्सटीन्थ हुआ ये हमारा, सिक्सटीन्थ एंड देन सेवनटीन्थ। ठीक है, seventeenth question is for which of the following normal balance is debit. इनमें से किसका नॉर्मल बैलेंस जो है वो डेबिट रहेगा? रेंट पेएबल, रेंट पेएबल क्या है? पेएबल मतलब मेरी लाइबिलिटी है। ठीक है, अनअर्नड रेंट रेवेन्यू, रेवेन्यू आना है, अनअर्न नहीं किया तो मेरा ये बिल्कुल भी वो नहीं है, आ, क्या बोलते हैं, डेबिट बैलेंस नहीं है, अनअर्नड है, अगर अर्न किया होता तो मेरा डेबिट होता। ठीक है, रेंट रेवेन्यू, रेंट रेवेन्यू है मेरी क्या है, क्रेडिट बैलेंस होएगा। ठीक है, प्रीपेड रेंट, प्रीपेड रेंट मतलब मैंने पहले से एडवांस रेंट पे करके रख दिया है, वो क्या है मेरा एसेट है। Prepaid rent is always an asset, तो प्रीपेड रेंट हो जाएगा मेरा आंसर। सेवनटीन्थ का आंसर क्या आएगा, डी पार्ट। ठीक है, एटीन्थ का आंसर देखें ज़रा। एटीन्थ का आंसर है हमारे पास, ट्रायल बैलेंस क्या है इसमें से, it is a formal financial statement, क्या ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट है? गलत भाई। It is use to prove that there are no errors in journal and ledger, क्या ये प्रूव करता है कि एरर और जर्नल में कोई भी एरर नहीं है? ठीक है, जर्नल में और लेजर में कोई भी एरर नहीं है। अभी मैंने आपको बताया ये सिर्फ एक तरह के एरर्स को कैच करता है, सारे के सारे नहीं करता, तो बिल्कुल नहीं, ये प्रूफ बिल्कुल नहीं करेगा कि कोई भी एरर नहीं है। Provides a listing of every account in the chart of account, हाँ ये प्रोवाइड तो करता है, लेकिन अगला ऑप्शन भी देख लेते हैं। प्रोवाइड द लिस्टिंग ऑफ, अच्छा Provide a listing of every account, क्या ये अकाउंट की लिस्ट प्रोवाइड करता है? नहीं, हमको अकाउंट की लिस्ट प्रोवाइड नहीं करता, उसके बैलेंस की लिस्ट प्रोवाइड करता है। अकाउंट की लिस्ट तो होती ही होती है, उसका बैलेंस भी होता है। तो fourth option is provide the listing of balance of each account, तो बिल्कुल ये हमको बैलेंस शो करता है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, राइट। चलिए आई होप समझ में आया होगा, वीडियो अच्छी लग रही होगी, कुछ सीखने के लिए मिल रहा होगा। Next is types of trial balance are, question number nineteen. Trial balance के कितने टाइप्स हैं? तो देखो बच्चों, ट्रायल बैलेंस के तीन टाइप्स होते हैं, ठीक है, तीन टाइप्स होते हैं, ठीक है। ट्रायल बैलेंस के तीन टाइप्स हैं, कौन कौन से? Trial balance with balance, trial balance with balance जिसमें हम सिर्फ बैलेंस लिखते हैं। दूसरा क्या है? विद टोटल, ठीक है। इसमें डिफरेंस क्या है देखो, मान लो ये एक Ledger अकाउंट है और इसका बैलेंस निकल के आ रहा है आपके पास चार हज़ार रुपये बैलेंस, और इसका जो नीचे वाला टोटल है, ये नीचे होता है टोटल, ये है आपका पचास हज़ार रुपये, ठीक है। ये है आपका बैलेंस, सॉरी ये है आपका बैलेंस, ये है आपका टोटल। तो पहला वाला ट्रायल बैलेंस की कौन सी टाइप है जिसमें हम बैलेंस लिखते हैं, ठीक है, हर एक अकाउंट का बैलेंस लिखा गया होगा। दूसरी वाले में हर एक अकाउंट का टोटल लिखा होगा, और तीसरे वाले में बोथ बैलेंस एंड टोटल। तो these are three types of trial balances, right. चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे मूव करते हैं। Which of the following could not be classified as revenue. इसमें से रेवेन्यू कौन सा नहीं है? गुड सोल्ड फॉर कैश, अगर मैं गुड सेल कर रहा हूँ तो मेरा रेवेन्यू है। सेल्स ऑन क्रेडिट मेरा रेवेन्यू है। Free fee from the sale of goods, fee मिल रही है गुड की सेल पे, मुझे मिल रही है तो मेरा रेवेन्यू है, ठीक है। Income from the sale of fixed assets, अगर मैं फिक्स्ड एसेट्स को सेल करता हूँ वो मेरा रेवेन्यू नहीं होता, ठीक है। वो मेरा रेवेन्यू क्या होता है? उस एक्टिविटी से पैसा आना जो कि मेरा बिजनेस डील करता है, ठीक है। तो जो उसमें से नहीं आ रहा तो उसको क्या बोलते हैं हम? आपका option D twenty one, twenty one question पे, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which most important reason of producing a trial balance provide to अच्छा, which most important reason of for for producing a trial balance prior to preparing the final account is. अच्छा, क्वेश्चन रीजन पूछा हुआ है कि भाई ट्रायल बैलेंस क्यों बनाते हैं। It confirms the accuracy of ledger accounts, most important reason पूछा हुआ है, ठीक है। सारे के सारे रीजन होंगे लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा हुआ है। तो हाँ, एक्यूरेसी तो बताता है Ledger अकाउंट की, लेकिन पूरी तरह से एक्यूरेसी नहीं बताता, हमको सिर्फ अर्थमेटिकल एक्यूरेसी बताता है, ठीक है। It provides all the figure necessary to prepare the final accounts, सारी के सारे फिगर्स बताता है, बता तो देता है, ठीक है। जो ट्रायल बैलेंस में होता है वही मैं आगे फाइनल अकाउंट्स में पोस्ट करता हूँ, ठीक है। It shows the ledger accounts contain debit and credit of an equal value.
मेन मुद्दा यही है कि डेबिट एंड क्रेडिट जो है वो इक्वल वैल्यू का होना चाहिए, ठीक है, वो शो करता है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा ये राइट आंसर हो जाएगा। एक बार ऑप्शन नंबर फोर्थ भी रीड कर लेते हैं। ऑप्शन नंबर फोर्थ कहता है it enables the accountant to calculate the adjustment required, not, this is not the answer, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे आते हैं, suspense account, very important, suspense account पे आते हैं भाई। ये मैंने आपको ट्रायल बैलेंस करवाते हुए भूल गया शायद करवाना, बट चलो एमसीक्यूज में मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। सस्पेंस अकाउंट, मैंने ट्रायल बैलेंस बनाया, आइटम लिखी, ठीक है, ये आइटम्स लिखी, इसका debit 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 credit debit, ठीक है, डेबिट, टोटल किया भाई, मैच ही नहीं किया। हो सकता है ना कई बार टोटल मैच ही नहीं करे, कोई रीज़न हो सकता है कि मेरा टोटल मैच ही ना करे, ठीक है। तो जब टोटल मैच नहीं करता तो मैं उसको बैलेंस करने के लिए क्या क्रिएट करता हूँ, सस्पेंस अकाउंट। उसको बैलेंस करने के लिए सस्पेंस अकाउंट क्रिएट करता हूँ। अगर डेबिट वाली साइड बड़ी होगी तो क्रेडिट वाली साइड सस्पेंस डाल दूंगा, अगर क्रेडिट वाली साइड बड़ी होगी तो डेबिट वाली साइड सस्पेंस डाल दूंगा। अच्छा, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सस्पेंस अकाउंट में से आता है कि सस्पेंस अकाउंट को मैं डालता कहाँ हूँ, सस्पेंस अकाउंट का ट्रीटमेंट क्या होता है। तो सस्पेंस अकाउंट को मैं कहाँ शो करता हूँ, बैलेंस शीट में, ठीक है। अगर सस्पेंस अकाउंट का, अगर इसका डेबिट बैलेंस होगा तो मैं इसको कहाँ शो करूँगा, एसेट वाली साइड। अगर इसका क्रेडिट बैलेंस होगा तो मैं इसको कहाँ शो करूँगा, लाइबिलिटी वाली साइड। तो जो भी हमारा क्या बोलते हैं सस्पेंस अकाउंट होता है उसको मैं कहाँ शो करता हूँ, उसको भाई मैं शो करता हूँ अपने बैलेंस शीट में। सबसे पहले आपको समझ आ गया, अगर बैलेंस नहीं हो रहा हो तो बैलेंस करने के लिए मैं अकाउंट, अकाउंट क्रिएट करता हूँ, जिसको बोलता हूँ सस्पेंस अकाउंट। अगर डेबिट वाली साइड बड़ी हो तो क्रेडिट वाली साइड डाल दूंगा बैलेंस करने के लिए, अगर इस साइड नहीं हो तो इस साइड डाल दूंगा, ठीक है। तो जो भी साइड में आएगा वो वही उसका बैलेंस बन जाएगा, डेबिट बैलेंस या क्रेडिट बैलेंस। I hope आपको समझ में आ गया हो। पूछा क्या है, suspense account in the trial balance is entered in, कहाँ पे एंटर्ड किया जाता है, तो वही क्वेश्चन आ गया, इसको बैलेंस शीट में एंटर करते हैं। तो इसको बैलेंस शीट में 23 क्वेश्चन पे आते हैं। Wages paid to workers for the installation of new machinery should be. जब मैं वेजेस पे कर रहा हूँ किसको, वर्कर्स को, वर्कर्स को वेजेस पे कर रहा हूँ नई मशीनरी इंस्टॉल करने के लिए, तो देखो जब, जब तक इंस्टॉलेशन नहीं होती ना, जब तक इंस्टॉलेशन नहीं होती तब तक का सारा का सारा खर्चा मशीनरी की कॉस्ट में ऐड होता है, ठीक है। तो पूछा गया है कौन से अकाउंट में डेबिट करूँगा उसको, तो वेजेस अकाउंट नहीं, मशीनरी अकाउंट, जी हाँ मशीनरी अकाउंट में करूँगा, क्योंकि मैंने आपको बताया जब तक, जब तक आपकी इंस्टॉलेशन नहीं होती उसके पहले के सारे खर्चे जो होते हैं वो मशीन के अकाउंट में, एसेट के अकाउंट में ही ऐड होते हैं। तो आपका आंसर क्या आएगा, मशीनरी अकाउंट। चलिए, this was all about your ledger and trial balance. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब करो गाइस। मैंने आपको पहले भी बोला कि व्यूअर्स जो हैं they are not subscribing the videos, ठीक है, subscribing the channel, they are just watching the videos और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो उनको आने वाले टाइम की कोई वीडियोस मिलेंगी ही नहीं, ठीक है। मिल, आपको सब्सक्राइब भी करना है और बेल आइकन जो है साइड पे वो भी प्रेस करना है, ठीक है। So this was all from my side. Test series purchase करो, आपके लिए ही बेनिफिशियल है। थोड़ा सा टाइम रह गया exam के लिए, अराउंड ट्वेल्व डेज रह गए आपके exam में, so you have to prepare. आप टेस्ट सीरीज़ दोगे तो आपको पता लगेगा क्वेश्चन किस तरह के आते हैं और आपका मोटिवेशन लेवल भी आपको पता लगेगा। So this was all from my side guys, thank you very much, all the best.